Hello and welcome back to the channel Midlife Holidays. दोस्तों, आज ये खबर आ रही है कि आने वाली 26, 27 और 28 दिसंबर को मनाली और हिमाचल में काफ़ी भारी बर्फबारी होने की संभावना है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट किया है और अगर आप मनाली आ रहे हैं या आ गए हैं तो आपके लिए ये अच्छी खबर है कि मनाली में अब बर्फ़बारी होने वाली है। हो सकता है कि ये बर्फ़बारी मनाली मॉल रोड तक भी आ जाए। बात करें अगर पूरे हिमाचल की, तो हिमाचल के ऊपरी भागों में मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि यहाँ पर येलो अलर्ट है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा बर्फ़बारी होने के चांस है। अगर आप मनाली हैं तो इस snowfall को सिसु विलेज में, अटल टनल पर या फिर हामटा पास या गुलाबा जैसी जगह जाकर भी आप snowfall का लुत्फ़ उठा सकते हैं। हो सकता है कि ये snowfall मनाली मॉल रोड तक भी आ जाए। बात करें अगर अटल टनल की, तो फ़िलहाल अटल टनल केवल लाहौल स्पीति के लोकल लोगों के लिए खुली है और अगर आपके पास फोर बाई फोर व्हीकल है तो आप जा सकते हैं, लेकिन अगर बर्फ़बारी हुई तो आप नहीं जा पाएंगे। दोस्तों, मनाली में कोविड गाइडलाइंस का पालन करें, मास्क पहनें और दो गज़ की दूरी का पालन करें। अगर बात करें मनाली आने के लिए क्या आपको ई पास, R T P C R जैसी फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत है, तो नहीं, अभी यहाँ ऐसा कोई भी डिसीज़न नहीं लिया गया है जिसमें ये लिखा हो कि मनाली आने के लिए आपको R T P C R, E pass या फिर किसी और डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़े। मनाली तभी आएँ जब आप फुल्ली वैक्सीनेटेड हों, क्योंकि दोस्तों क्राउड बढ़ता जा रहा है और मनाली में न्यू ईयर सेलिब्रेशन बहुत बड़ा होता है, तो कहीं ऐसा ना हो कि तीसरी लहर को हम दावत दे दें। तो दोस्तों कृपा करके मास्क ज़रूर लगाएं, कोविड गाइडलाइन का पालन करें। और दोस्तों अगर आप मनाली आ रहे हैं तो ट्राई करें कि आप फुल्ली वैक्सीनेटेड हों। अगर अभी तक आपने अपनी वैक्सीनेशन नहीं कराया है तो जाकर किसी भी सरकारी अस्पताल में आप अपना वैक्सीनेशन ज़रूर कराएं। अगर आपको हमारी टीम के साथ घूमना है, मनाली में होटल बुक करना है या फिर वॉल्वो या टैक्सी बुक करनी है तो हमारे मैनेजर मिस्टर चिरंजीव ठाकुर से आप संपर्क कर सकते हैं दिए गए नंबर से। तो दोस्तों आपका यहाँ हार्दिक स्वागत है, लेकिन आप बस कोविड गाइडलाइन का ज़रूर पालन करें। अगर मॉल रोड पर आप बिना मास्क के पकड़े जाते हैं तो आपको 500 से लेकर 1000 रुपये तक का चालान करना पड़ सकता है। तो दोस्तों सुरक्षित रहिए और मास्क पहनिए, दो गज दूरी मास्क है ज़रूरी का पालन करें। धन्यवाद।